प्रणाम दोस्तों, मैं आरोही आप सभी का दिल से वेलकम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी सेफ होंगे एंड पॉजिटिव होंगे। लेके आई हूँ फिर से एक नया चैनल मैसेज। आई नो कि uh, दो तीन दिन में नहीं आ पाई, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगी आप सभी को, uh, जितनी भी मेरी सोल फैमिली मेरे से जुड़ी है, राइट now जो आपका समय है और ये जो एनर्जीज चल रही है, उनके बीच में एक सेतु बनाना है, एक संतुलन बनाना है। और ये संतुलन कैसे बनेगा? ये संतुलन तब बनेगा जब हम छोटी-छोटी चीज़ों से ऊपर उठ के बड़ी-बड़ी चीज़ों पे फोकस करेंगे। एज ए बिगर पिक्चर पे हम अगर फोकस करेंगे तो हम इन छोटी-छोटी जो ऑप्टिकल्स आ रही हैं, छोटी-छोटी जो एनर्जीज चल रही हैं, जो हमें बार-बार में कभी हाई कभी लो कभी अच्छा कभी बैड, ये जो फील करा रही हैं, इनसे हम ऊपर उठ पाएंगे। बिकॉज़ अभी क्या हो रहा है ना कि जो डेली करंट एनर्जीज आप जो सुनते हैं या देखते हैं या फिर जो हम देते हैं, तो उसमें हो क्या रहा है ना कि आपका ध्यान सिर्फ उन्हीं के इर्द गिर्द घूम रहा है, यानी कि जो आपकी एनर्जी है उसी के सराउंडिंग में घूम रही है और आप इससे हट के कुछ बड़ा नहीं सोच पा रहे हैं या फिर इस एनर्जी से निकल के कुछ बिगर एनर्जी की तरफ फोकस नहीं कर पा रहे हैं। अब जैसे मैंने पिछले काफ़ी समय पहले कहा था कि एनर्जी हाई चल रही है, तो जैसे ही मैंने कहा हाई चल रही है तो आपका ध्यान चला गया कि देखो हाई एनर्जी चल रही है, छोटा मोटा लो वाइब्रेशन से ये फील होगा, कोई बात नहीं, हमें इससे मैनेज कर लेंगे। तो आपका ध्यान कहाँ था? हाई वाइब्रेशन पे। तो जो बीच में जो एक नॉर्मली एनर्जी चल रही थी, यानी कि जो डिवाइनली एनर्जी थी हाई वाइब्रेशन की, लेकिन जो सराउंडिंग की अर्थ की एनर्जी है, जहाँ पे हम आ, आ, मतलब सरवाइव कर रहे हैं, जिन लोगों के बीच में रह रहे हैं, जिन चीज़ों के बीच में रह रहे हैं, जहाँ भी हम हैं, तो वहाँ भी एक एनर्जी कनेक्शन है। तो वो एनर्जी हमें पल पल में थोड़ा अच्छा और बुरा फील करा रही होती है। तो जिसके चलते हम एक ऐसे बाउंड में फंस जाते हैं, एक ऐसी एनर्जी कनेक्शन में फंस जाते हैं कि हम उससे निकल ही नहीं पाते हैं और हम एक हाई लेवल की एनर्जी को नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट हम उस एनर्जी से जूझ रहे होते हैं जो सराउंडिंग में चल रही है, जिसकी वजह से जो पॉजिटिव एनर्जी हमारे लाइफ में घट रही होती है या जिससे हम कनेक्ट हो रहे होते हैं, उसके और इस एनर्जी के बीच में हम संतुलन नहीं बना पाते हैं, बैलेंस नहीं बना पाते हैं और ना ही हमें क्लियरिटी मिल पाती है। तो दोस्तों ये है आज का जो मैसेज, इसी बात को लेकर के आई हूँ। हालांकि ये मेरा मैसेज नहीं है, चैनल मैसेज है, बस यहाँ पे पहले मैंने चीज़ें क्लियर की हैं। अब सुनिए चैनल मैसेज क्या है आपके लिए। ये चैनल मैसेज है थ्री थ्री का पोर्टल, जो कि बनने वाला है अपने आप में थ्री थ्री एट। थ्री थ्री तो हमारा हो गया पोर्टल, और एट नंबर जो निकल के आ रहा है, जो ईयर नंबर है, जो कि एट नंबर निकल के आया है। तो यहाँ पे जो एनर्जी बन रही है, जो डिजिट बन रही है, वो बन रही है थ्री थ्री एट। तो थ्री थ्री की मैं बात करूँ, माइंड बॉडी स्पिरिट, ये हो गया। और अगर मैं थ्री प्लस थ्री को भी हम कनेक्ट करके देखें तो यहाँ पे बन रहा है सिक्स नंबर। सिक्स यानी कि feminine energy and masculine energy का मैसिव एनर्जी चलेगी इसमें, ठीक है। अगर मैं बात करूँ एट नंबर की तो एट नंबर है इन्फिनाइटी। तो मैं यहाँ पे आपको इसलिए क्लियरिटी से बता रही हूँ कि आप थोड़ा सा दिमाग लगाएं और अपनी एनर्जीज को इस लेवल पे समझें और उसके अकॉर्डिंग वर्क करें और उसके अकॉर्डिंग अपने आप को आगे लेके चलें। बिकॉज ये जो पोर्टल है ये है divinely portal. Three number always Jupiter का नंबर है और जुपिटर आपने सभी ने जाना होगा, जुपिटर जो है डायरेक्ट डिवाइनली होता है, डायरेक्ट डिवाइनली कनेक्शन होता है इसके साथ में, जिसका भी कहते हैं ना कि अगर जुपिटर अच्छा हो तो समझो कि ऊपर वाले का हाथ उसके सर पे रखा है, आपने सुना भी होगा बहुत जगह पे। तो इसी तरीके से ये है कि जुपिटर का जो एनर्जी है वो बन रही है, प्लस यहाँ पे वीनस भी बन रहा है, वीनस इन द सेंस शुक्र ग्रह। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे नंबर्स आपको दोनों तरीके से बता रही हूँ, क्योंकि मैं नंबर्स बताने का रीज़न मैं आगे समझाऊंगी आपको, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे थोड़ी सी एनर्जीज को समझ लेते हैं इस वे में, ताकि आपको समझ में आए चीज़ें क्या हैं। एट नंबर है इन्फिनाइटी का और सैटर्न का। तो यहाँ पे तीनों डिजिट की एनर्जी अपने आप में हाई लेवल की है, प्यार की एनर्जी, यूनिवर्स की एनर्जी एंड कर्मा, ये तीनों चीज़ें अपने आप में हाईलाइट रहेंगी। जैसे ही ये पोर्टल शुरू होने को है, जैसे कि, कि फरवरी ख़त्म होगा और मार्च शुरू होगा, तो मार्च से ही ये एनर्जी आपके इर्द गिर्द आपको फील होना शुरू हो जाएगी। नंबर एक कि आपकी लव लाइफ जो है, यानी कि हमारे dm की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी रिसीव होगी, पॉजिटिव रिजल्ट आपको वहाँ से मिलेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे फेमिनिन एंड मैस्कुलिन की जो एनर्जी है, तो यहाँ पे मैस्कुलिन तत्व जो है, मैस्कुलिन एनर्जी जो है, थोड़ी सी फेमिनिन एनर्जी के अकॉर्डिंग काम करेगी। क्यों? क्योंकि ये एनर्जी ही इसी तरीके की है, क्योंकि यहाँ पे डिवाइन आ गए हैं। जब डिवाइन आ जाते हैं तब वहाँ पे ना फेमिनिन बचता है ना मैस्कुलिन बचता है, वहाँ बचता है इक्वलिटी, वहाँ बचता है सिर्फ एक एनर्जी। तो इसी का रोल प्ले हम इस पोर्टल में करने वाले हैं। तो आपके पार्टनर इस समय आपको इक्वल गिव एंड टेक देंगे, जो बहुत समय से कमिटमेंट का वेट कर रहे हैं, कम्युनिकेशन का वेट कर रहे हैं, या फिर आपके पार्टनर थोड़ा सा आपसे रूडली बिहेव करते थे या थोड़ा सा टॉक्सिक थे या ईगोइस्टिक थे, तो अब आपको अपने dm का एक सॉफ्ट साइड दिखेगा, एक ऐसा साइड दिखेगा जो हमेशा आप, उन्होंने आपसे छुपाया है। तो ये फेस अब आपको मिलेगा। दूसरी नंबर बात, डिवाइनली जैसे मैंने कहा जुपिटर या three number mind body spirit, तो यहाँ पे आपके तीनों एनर-, तीनों लेवल यानी कि माइंड बॉडी एंड स्पिरिट, ये तीनों अलाइनमेंट में चलेंगे, यानी अलाइनमेंट में चलेंगे, जिसकी वजह से आपके और आपके पार्टनर का जो कनेक्शन बनेगा वो एक तरह से डिवाइनली यूनिवर्सल, अ, के अकॉर्डिंग, अ, Parmanent Harmony Reunion को प्रेजेंट करेगा। अब यहाँ बात ये आती है, अब आप यहाँ, यहाँ सोचेंगे तो बहुत से लोग बोलेंगे कि मैम, अ, अ, इस मंथ में हो जाएगा का री-, रीयूनियन परमानेंट। तो मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि बहुत लोगों का रीयूनियन इस मंथ में घटेगा, लेकिन बहुत लोगों का रीयूनियन यहाँ से शुरू होता है और 11/11 का जो पोर्टल आएगा वहाँ तक ये मैरिज में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि स्टार्ट होगी आपकी पॉजिटिव एनर्जी से, जहाँ पे आपके एक पॉजिटिव कम्युनिकेशन होगा एंड, uh, एक दूसरे की इमोशंस को आप समझेंगे, एक दूसरे के सॉफ्ट साइड को, हार्ड साइड को समझेंगे और इस तरह से इसमें ट्रैवल करते करते धीरे धीरे ये जर्नी आपकी, uh, Parmanent Harmony Reunion की तरफ बढ़ जाएगी। तो बहुत ज़्यादा चांस है कि बहुत लोगों का इस, अ, मार्च मंथ में कमिटमेंट मिलेगा, लेकिन अब यहाँ पे घबराने वाली बात नहीं है। आपका रिलेशन, अब जैसे कि बहुत लोग बोलते हैं कि, अ, मैम हमारा रिलेशनशिप तो अच्छा चल रहा है, बातचीत होती रहती है, बट हमारे पर्सन जो है हमें कमिटमेंट नहीं देते हैं, उसके बारे में कभी बात ही नहीं करते हैं। तो फैमिली एक बात आपको ध्यान रखने वाली बात ये है कि कुछ समय पहले आप इस बात से परेशान थे कि उन्होंने आपको ब्लॉक करके रखा है, वो आपसे बात नहीं करते हैं। जब वो आपसे बात कर रहे हैं, इन इतनी आपने मिन्नतें की हैं, इतनी अपनी इनर वर्क किए हैं, इतनी आपने तपस्या की है उनसे बात करने के लिए, जब वो बात करते हैं तब आपका एक नया ही, अ, एनर्जी शुरू होता है कि अब वो कमिटमेंट नहीं दे रहे, तो उसकी वजह से आप परेशान होते हैं। तो सबसे पहले फैमिली एक चीज़ आपको अपने अंदर से करेक्ट करना होगा कि प्रेजेंट लाइफ में जो आपको दिया गया है उसे बेखूबी यानी दिल खोल के स्वीकार करना है एंड उसको जीना है। आपको अगर एक चीज़ मिल गई है तो इसका मतलब ये नहीं है कि तब दूसरा डिमांड करेंगे, क्योंकि फिर आप एक नॉर्मल, अ, नॉर्मल जो अनअवेकन सोल है उसकी तरह बिहेव कर रहे हैं कि जैसे कि हर कोई का होता है कि पहले तो किसी चीज़ को पाने के लिए वो पागल होते हैं, जब मिल जाती है तो दूसरा ही पागलपन शुरू हो जाता है। तो ये वाली एनर्जी आपको नहीं करनी। अगर आप ये कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप इस जर्नी में नहीं हैं, क्योंकि ये जर्नी आपको जीना सिखाती है, हर मोमेंट को जीना सिखाती है। आप किसी चीज़ के पीछे भागते नहीं हैं, ठीक है। तो आप प्रेजेंट मोमेंट में जब आप वेट कर रहे थे पर्सन का, तो वो अब मिलेंगे, आपसे बात करेंगे, लेकिन इस समय अब आपका एक नया जो टेक्निक शुरू होगा वो होगा कमिटमेंट का। तो इस चीज़ को साइड रखिएगा, क्योंकि कमिटमेंट तो मिलेगा ही आपको, लेकिन उससे पहले जो राइट नाउ एनर्जी है उससे स्वीकार करना है एंड उसके साथ में, अ, एक दूसरे का बैलेंस बनाना है।
आई हो I know कि आपको थोड़ा सा बुरा लगा होगा मेरे ये शब्द, लेकिन ये सच है, ये फैक्ट है, क्योंकि ये हम ना ह्यूमन साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं, हम उसके अकॉर्डिंग ढल जाते हैं, जबकि हमें पता होना चाहिए कि ये एक सर्किल होता है, ये एक वेव लेंथ होती है, ये एक एनर्जी की फ्रिक्वेंसी होती है, होती ही है कि एक चीज़ के बाद दूसरी चीज़ में भागना। लेकिन हमारा जो मन है, मन हमारी ही चेतना है, लेकिन हम हमारी हमारी चेतना भी हमारे वश में नहीं है, जिसकी वजह से हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में फंस जाते हैं, डिफरेंट डिफरेंट थिंकिंग में चले जाते हैं। तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। वापस मैं आती हूँ अपने माइंड बॉडी स्पिरिट पे, तो यहाँ पे ये अलाइनमेंट चलेगा। तो एक बात जो यहाँ पे सब लोग फील कर सकते हैं, बॉडी पेन नहीं होगा। ये सच है कि बॉडी पेन इस बार नहीं होगा, क्योंकि बॉडी पेन जिसको होना था, जिसकी हेल्थ इश्यूज होनी थी, ये 28 फरवरी तक सब कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन जैसे ही मार्च लगेगा, मार्च की एनर्जी जैसे ही शुरू होगी, यानी कि जुपिटर की एनर्जी जैसे ही शुरू होगी, आप सबकी जो भी जितने लॉन्ग टाइम से हेल्थ इश्यूज चल रहे थे, प्रॉब्लम्स चल रही थी, वो सब आपकी हील होने वाली है। ठीक है, रिलेशनशिप आपका हील होने वाला है। एंड स्पिरिचुअल लाइफ में जो ब्लॉकेजेस आ रहे थे, या आपके सेवन चक्रास पे कोई ब्लॉकेजेस आ रहे हैं, root chakra, sacral chakra, solar plexus या third eye, heart chakra, even seven chakras में कोई भी चक्रास में आपका ब्लॉकेजेस है, वो यहाँ आपके automatically by divine grace heal होंगे। तो यहाँ आप डिवाइनली ग्रेस को रिसीव करेंगे। जैसे ही डिवाइनली ग्रेस आप रिसीव करना शुरू करेंगे तो आप बस एक दो चीज़ें जो है फील करना शुरू करेंगे। नंबर एक कि आप अपनी एनर्जी में बहुत हाई वाइब्रेशन फील करेंगे। नंबर दो, आपके इमोशंस जो हैं एकदम शांत एंड रिलैक्स रहेंगे, आपके अंदर ओवर थिंकिंग नहीं होगा। नंबर थ्री कि आपकी इंटेंशन एनर्जी या फिर आपका सोचने का जो थिंकिंग प्रोसेस होगा वो एक इतना सटीक होगा, इतना ये कह सकते हो कनेक्टेड होगा सभी से कि आपको जैसे कि दिमाग में कोई चीज़ एकदम से टिन करेगी एंड आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। या फिर अब तक जिस चीज़ के आप सॉल्यूशन ढूंढ रहे थे या कुछ भी जानने की कोशिश कर रहे थे वो ये मंथ आपको देगा। एंड जैसे ही एक तरह से होगा कि जैसे कि अब होता है ना दिमाग की घंटी बज गई और हमें आइडिया मिल गया, इस तरीके से कुछ आपके साथ इंसिडेंट होंगे। हालांकि मैं ये बोल रही हूँ इंसिडेंट होंगे, बल्कि ये इंसिडेंट नहीं बल्कि ये Divine Grace आपको हेल्प करेगी। अब यहाँ पे बात एक ये आती है कि आप किस तरीके से इस डिवाइनली ग्रेस के साथ कनेक्ट होते हैं। तो डिवाइनली ग्रेस के साथ कनेक्ट होने के लिए आपको अल्फ़ा वेव मेडिटेशन करना है, या कोई वेव लेंथ या क्वांटम का कोई वेव लेंथ या कोई फ्रिक्वेंसी बहुत यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, उनके साथ कनेक्ट कीजिए। क्यों मैं इसके लिए बोल रही हूँ, क्योंकि जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया कि अर्थ की ग्रेविटी थोड़ी सी डाउन हुई है, ठीक है, तो वेवलेंथ बढ़ गई है, यानी कि जो फ्रिक्वेंसी है, जो होती है ना कॉस्मिक एनर्जी, कॉस्मिक एनर्जी की जो स्पीड है या वाइब्रेशन है वो बहुत हाई हो गई है और इस समय बहुत अच्छा टाइम है हमारा कॉस्मिक एनर्जी के साथ कनेक्ट होने का। लेकिन कॉस्मिक एनर्जी के साथ हम चैंटिंग से नहीं जुड़ सकते, ना ही हम आ, किसी आ, जैसे कि होता है ना कि विजुलाइज करके हम उससे जुड़ सकते हैं और ना ही हम कोई अफर्मेशन दे के जुड़ सकते हैं। इसके साथ ओनली ऑन साइलेंस के साथ जुड़ा जा सकता है। जैसे जैसे हमारे सराउंडिंग की रिदम चल रही है, फ्रिक्वेंसी चल रही है, वैसे वैसे हमें अपनी सोल को अपने बॉडी में रिलैक्स करना है, क्योंकि ये जो वेवलेंथ हमारे चारों तरफ फैली हुई है, जो कॉस्मिक एनर्जी चारों तरफ फैली हुई है, बहुत बारीक लेवल पे एंड बहुत स्थूल के, स्थूल तो नहीं कहेंगे, लेकिन बहुत ही बैलेंस में, बहुत रिदम में चल रही है, बहुत स्लोली स्लोली वाइब्रेशंस ये कॉस्मिक एनर्जी की जैसे कि हमारे चारों तरफ कनेक्टेड हैं। तो यही कारण होता है कि जब हम ज़्यादा शोर शराबे में होते हैं या ओवर थिंकिंग में होते हैं तो उस एनर्जी से हम नहीं जुड़ पाते, उस कॉस्मिक एनर्जी से नहीं जुड़ पाते हैं। क्यों? हमेशा हम सब लोग बोलते हैं ना कि मेडिटेशन कीजिए, अपने मन को शांत कीजिए, तभी आप जुड़ पाएंगे। वो यही रीज़न है, क्योंकि जो कॉस्मिक का वेव है वो बहुत स्लोली एकदम शांत होता है, लेकिन उसकी जो क्वालिटी है या फिर उसके अंदर जो एनर्जी वो इतनी हाई होती है कि जिसका आप कह नहीं सकते। भले ही वो शांत है लेकिन उसके अंदर जो पावर है वो शांत नहीं है। तो हमें उसके साथ में आने के लिए अपने अंदर की वाइब्रेशन को डाउन करना होगा। डाउन मतलब अपने इमोशंस को बैलेंस करना होगा, अपनी एनर्जी को बैलेंस करना होगा, अपने इमोशंस को बैलेंस करना होगा एंड अपनी वेव लेंथ को, यानी जो हमारे अंदर जो एक फ्रिक्वेंसी चल रही है, क्योंकि हमारे अंदर भी फ्रिक्वेंसी एग्जिस्ट करती है, तो हमारी जो फ्रिक्वेंसी चल रही है, अभी हमारी फ्रिक्वेंसी क्या है कि कभी तो हम बहुत हाई फील करते हैं, कभी हम बहुत रोना शुरू कर दिए, कभी हम बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, कभी हम बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हैं। तो इन सब में जो हमारे बॉडी का जो सेतु है, जो बैलेंस है, वो गड़बड़ होता है, क्योंकि एक पल में आप अच्छा सोच रहे हैं तो आपकी जो एनर्जी है, आपकी जो फ्रिक्वेंसी है वो डाउन मतलब एकदम स्मूथली चल रही है, क्योंकि आप खुश हैं, शांत हैं, रिलैक्स हैं, तो वो स्मूथली चल रही है। लेकिन एकदम आप हाइपर हो जाते हैं या गुस्सा आ रहा है आपको, तो देखा होगा जब गुस्सा आता है तो आपके दिल की धड़कनें तेज़ हो जाती हैं, आपके अंदर एक अजीब सा ही हो जाता है, जैसे कि पूरे ब्लड, पूरे बॉडी में ब्लड जैसे कि घूम रहा है, बहुत अजीब सा वाइब्रेशन हो जाता है। ये आप सभी जानते हैं फिजिकल वे में। तो यही मतलब है कि उस समय हम अपनी एक्चुअल कॉस्मिक एनर्जी से डिस्ट्रैक्ट हो गए हैं, जिस वजह से हमारे बॉडी का संतुलन ख़राब हो रहा है। और इसी के वजह से जब बॉडी संतुलन का ख़राब होता है तो हमारा पेन, हमारे हमारे प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाते हैं, खासकर हेल्थ इश्यूज होना शुरू हो जाते हैं, बिकॉज़ कि हमारी जो फ्रिक्वेंसी जिस लेवल पे काम करनी चाहिए वो उस लेवल पे काम नहीं कर रही है और हम एक अलग फ्रिक्वेंसी लेवल पे जी रहे हैं। जब हम अलग फ्रिक्वेंसी लेवल पे होते हैं तो हम ज़्यादा देर उस एनर्जी के साथ में बैलेंस नहीं कर पाते और फिर हमारे अंदर इफ़ेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो हमें एक होता है ना कि एक कनेक्शन वेवलेंथ का तो पूरा कनेक्शन फैला हुआ है, तो एक कनेक्शन अगर डिस्कनेक्ट हो गया तो फिर वो कब तक झेल पाएगा। बॉडी के अंदर जितनी कैपेसिटी है वो उतना उसको मैनेज करती है, लेकिन उसके बाद फिर, फिर क्या होता है, हेल्थ में इश्यूज आना शुरू हो जाता है, डिप्रेशन हो जाता है, या फिर कोई भूख ना लगना, टमी से रिलेटेड इश्यूज, बॉडी से रिलेटेड इश्यूज, कुछ ना कुछ बन जाता है, बिकॉज आपका कॉस्मिक एनर्जी से कनेक्शन डिस्कनेक्शन चल रहा है, तो वहाँ से आप प्रॉपर एनर्जी रिसीव नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी बॉडी को वो एनर्जी नहीं मिल पा रही है, वो पावर नहीं मिल पा रही है, या फिर आपके बॉडी में वो सप्लायर नहीं हो पा रही है एनर्जी, जिसकी वजह से आपके एनर्जीज में प्रॉब्लम्स आ रही है, आपके हेल्थ में इश्यूज आ रही है। तो यहाँ पे बहुत क्लियरली समझिएगा कि मैं क्या कह रही हूँ। मैं यहाँ पे एनर्जी की बात कर रही हूँ। तो अपनी रिदम को बैलेंस करना है। दिन का या ए, ए, मतलब एक दिन में या 24 घंटे में 20-25 मिनट डेली का निकालिए। सुबह में ब्रीदिंग कीजिए, ठीक है। उसके बाद शाम में सोने से पहले सोते टाइम रिलैक्स होके बिना कुछ सुने, बिना कुछ कुछ लगाए रिलैक्स लेट जाइए और आसपास की चीज़ों को महसूस कीजिए, उनकी जो भी आसपास जो भी वॉइस चल रही है उसको शांति से सुनते रहिए। क्योंकि धीरे धीरे जब वो वो वॉइस एकदम ऐसा होगा कि आप जब मेडिटेट की स्टेट में जाएंगे, आप एकदम रिलैक्स होंगे, तो वो आसपास का जो नॉइज़ है, वो जो शोर है, वो तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन उसके अंदर जो एक कॉस्मिक एनर्जी की पतली सी रिदम चल रही है, एक पतला सा जो वाइब्रेशन चल रहा है, जो हमारे बहुत लोगों ने कहा है, जिसको ओम का स्वर बोला है, ओमकार का स्वर बोला है, तो वो एक जो स्वर चारों तरफ फैला, जो एक फ्रिक्वेंसी फैली हुई है, फिर हम उस फ्रिक्वेंसी से कनेक्ट हो जाएंगे। अब जैसे ही हम उससे कनेक्ट होंगे, हमारी एनर्जी बहुत बैलेंस में आ जाएगी, ठीक है। यहाँ पे समझ में आया ये चीज़। अब मैं बात करूँ 8 नंबर की, तो 8 नंबर है इन्फिनाइटी का। अब यहाँ आप जिस भी चीज़ में कदम रखेंगे वहाँ आपको उस चीज़ में बढ़ोतरी मिलेगी, ठीक है। एक तो 8 नंबर है इन्फिनाइटी का, दूसरा है कर्मा का। अगर आप अ, अ, अच्छा काम कर रहे हैं तो उसमें आपको बहुत बढ़ चढ़ के गुड कर्मा मिलेगा, ठीक है, रिवॉर्ड मिलेगा। और अगर किसी के साथ में आप बैड कर्मा कर रहे हैं, किसी के लिए गलत सोच रहे हैं, किसी का गलत कर रहे हैं या कुछ भी एक्स वाई जेड आप कर रहे हैं, तो उसका आपको दुगना रिवॉर्ड मिलेगा।
क्यों? एक तो आठ नंबर है सैटर्न का, सैटर्न का साल भी है और एक नंबर इन्फिनाइटी को इंडिकेट करता है। तो इसका मतलब अनंत की ऊर्जा में आप टैप इन करेंगे, फिर चाहे वो अच्छी है फिर चाहे वो बुरी है, तो आप दोनों के लूप में यानी कि एट नंबर के लूप में आप बाहर नहीं जा पाएंगे। अच्छा करेंगे तो आपको अच्छा मिलेगा, बुरा करेंगे तो बुरा आपको मिलेगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपनी एनर्जी का हिस्सा ज़्यादातर कहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो I hope ये चीज़ें आपको समझ में आई हों। बहुत अच्छे से मैंने आपको समझा दिया है इस पोर्टल का। मैं पहले से क्यों बता रही हूँ, क्योंकि आपको पता हो जब इस पोर्टल में जब आप इंटर करोगे तो आपके पास ऑलरेडी ये सब पता हो कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, किस तरीके से हमें अपने आप को बैलेंस करके रखना है। तो इसलिए मैं ये वीडियो पहले दे रही हूँ और I hope कि आपको समझ में बहुत कुछ आया हो। नहीं आया है तो वापस से मुझे कमेंट में करके पूछिएगा, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। लेकिन इस चीज़ को पूरी तरह से ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये पूरा जो थ्री थ्री का पोर्टल है आपके लिए मल्टीपल पोर्टल है, जिसमें आपको भरपूर सब कुछ मिलेगा, प्यार भी मिलेगा, रिलेशनशिप रिलेशनशिप में भी हैप्पीनेस मिलेगी और आपका फिज़िकल भी आपको हेल्प मिलेगा एंड आपके कर्मा हील भी हो सकते हैं, रिलीज़ भी हो सकते हैं। इस समय कर्मा से आपको मुक्ति मिल सकता है या कर्मा आप बना भी सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। तो और डिवाइनली ग्रेस यानी डिवाइन का सपोर्ट आपको मिलेगा। तो मतलब ओवरऑल मैं इतना कहूँगी कि ये पोर्टल ब्रिलियंट पोर्टल है, तो इसको हाथ से नहीं जाने देना है। अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, रिलैक्स कीजिए और जितना हो सके शांत रहिए। I know कि कुछ चीज़ें हैं जो लोग बाग सराउंडिंग के आपके सरफेस लेवल पे आपको प्रॉब्लम कर सकते हैं, बट आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ये सैटर्न का साल है। यहाँ पे जो कोई जिसको जैसे करेगा इंस्टेंट वो ये पा लेगा कि मतलब इमीडिएटली उसका फल उसको मिल जाएगा, because यहाँ पे अब देर नहीं होगी। पहले था कि हाँ कर्मा कर रहे हैं आपको टाइम लगेगा, कर्मा जस्टिस मिलेगा, लेकिन ये साल जस्टिस का ही है। आप जैसा करोगे वैसा रिटर्न में आपको मिल जाएगा। तो अपने लिए किसी के अपने मन में किसी के लिए गलत इंटेंस मत रखिए या गलत इंटेंस के साथ में काम मत कीजिए। अगर आपका इंटेंस अच्छा है, भले ही आसपास के लोगों को गलत लग रहा है तो कोई बात नहीं, बस आपका इंटेंस प्योर होना चाहिए। आपके मन में किसी के लिए कोई गलत भावना या गलत कुछ करने की इच्छा नहीं होनी चाहिए, सिर्फ डिवाइनली इंटेंस प्योर होनी चाहिए। ओके, तो या गाइस ये है आपके लिए मैसेजेस। I hope आपको क्लियरिटी मिली है, मिली है तो ज़रूर बताइएगा। एंड नेक्स्ट मैं और बताऊंगी वीडियोस, लेकिन वेट कीजिएगा।
ठीक है, अभी मैं पहले से बहुत बेटर हूँ। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद and thank you so much मुझे इतना सारा प्यार एंड ब्लेसिंग्स देने के लिए। मैं पहले से बहुत बेटर हूँ और बहुत जल्दी मैं बहुत सारी चीज़ें अब आपके लिए लेके आऊँगी, क्योंकि ये समय जो मेरा रहा है डेफिनेटली डिवाइन ने मुझे बहुत कुछ दिया है। ये समय में मुझे एक साइड में रख के तो मैं बहुत कुछ अब आपके लिए लेके आऊँगी, ठीक है। तो इसी के साथ चलती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, बाय बाय।